फ्रेंड्स, इसके पहले एपिसोड में हमने Wildlife Photography के लिए एक्सपोज़र के लिए सेटिंग कैसे करनी है उसके बारे में बात किया। आज कुछ और इम्पोर्टेंट सेटिंग्स के बारे में हम बात करेंगे। एक इम्पोर्टेंट सेटिंग हमारा ये है White Balance. White Balance में आ, हम मेनली मैं ऑटो White Balance पे हमेशा Wildlife Photography में मैं ये सेटिंग अपनी रखता हूँ, और या सनराइज़ या सनसेट के समय जब मुझे शूट करना होता है तो मैं या तो शेड में या मैनुअली मैं 9000 केल्विन के आसपास अपनी मैनुअल सेटिंग करके ये इतना White Balance रखता हूँ। तो मैं आपको भी यही सजेस्ट करूँगा, this is very good. Next हमारा आया था auto focus mode. Auto focus mode हमें क्या यूज़ करना है, तो इसमें दो तरह का, दो मेन है, एक तो वन शॉट और दूसरा ए आई सर्वो। वन शॉट में आप जानते हैं कि जब वन शॉट में हम फ़ोटो लेते हैं तो फोकस हमारा लॉक करता है, लेकिन ए आई सर्वो में मोड में जब हम फोटोग्राफी करते हैं तो फोकस लॉक ना करके हमेशा कंटिन्यूसली सब्जेक्ट को ट्रैक करता है। तो Wildlife Photography के लिए ये हमारा ए आई सर्वो मोड ही बेहतर है, क्योंकि तमाम मूविंग हमें लेनी होती है, जो एनिमल हैं या बर्ड, फ्लाइंग बर्ड्स के हैं, तो हमेशा ज़्यादातर मूविंग सब्जेक्ट हमें फोटोग्राफ करने होते हैं। तो ए आई सर्वो में हम अपना ये सेट रखेंगे ऑटो फोकस मोड को, ताकि हम कंटिन्यूसली हम सब्जेक्ट को ट्रैक करके और फ़ोटो ले सकें। नेक्स्ट जो हमें रखना है ये हमारा शूटिंग मोड हम क्या रखें, तो या तो सिंगल, सिंगल शॉट या high speed continuous shot. Single shot में हमें जो वाइल्ड लाइफ में है, चाहे एनिमल हो या बर्ड्स हो, कई तरह के एक्शंस हमें शूट करने होते हैं, मोशन शूट करने होते हैं, पोस्चर गेस्चर शूट करने होते हैं। तो अगर हम high speed continuous shooting mode पे हम शूट करेंगे तो जो हमारे कैमरे की कैपेसिटी है कि एक सेकंड में कितना फ्रेम हमारा कैमरा लेता है, बहुत सारे कैमरे seven frame per second, ten frame per second, twelve frame per second, sixteen frame per second, twenty frame per second तक कैमरों की कैपेबिलिटी है। तो इससे होता क्या है कि जब हम शटर बटन हम पुश रखेंगे तो हमारा कैमरा जो है कंटिन्यूसली हाई स्पीड में जितनी उसकी कैपेसिटी है उस हाई स्पीड में फ़ोटो लेता रहता है। तो एक सेकंड में वो जितनी उसकी कैपेसिटी उतने वो फ़ोटो ले लेगा।
तो Wildlife Photography के लिए सबसे अच्छा यही है कि हम हम high speed continuous shooting mode में हम अपने कैमरे को सेट रखें। नेक्स्ट हमारा है Picture style. जनरली तमाम तरह की पिक्चर स्टाइल्स हैं, बट मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि बिल्कुल सिंपल रखिए, आप स्टैंडर्ड Picture style में रखिए, फ़ोटो आपको फ्लैट मिलेगी और पोस्ट प्रोसेसिंग में आप जिस तरह की चाहें आप उस तरह से फ़ोटो आप अपनी एडिट कर सकते हैं। तो Picture style स्टैंडर्ड रखनी है दोस्तों। और एक और इम्पोर्टेंट ये है Picture quality. Picture quality हमें क्या रखनी है, तो मेनली आप देखते हैं तो जेपेग में हम या तो शूट करते हैं या रॉ में शूट करते हैं। जेपेग में आप जानते हैं कि उतनी जो कैमरा हमें प्रोसेस इमेज देता है और उतनी डिटेल्स जो है वो हम कैप्चर नहीं कर पाते हैं। रॉ में क्या है, रॉ में अगर हम हमारी Picture quality हम रॉ पे सेट करते हैं तो रॉ में मैक्सिमम डिटेल, ज़्यादा से ज़्यादा डिटेल हम जो कैप्चर कर पाते हैं और पोस्ट प्रोसेसिंग में हम सारा डिटेल, जितना डिटेल्स हमें चाहिए उतना डिटेल्स हम अपने फ़ोटो में वो पोस्ट प्रोसेसिंग से निकाल लेते हैं। दूसरा फ़ायदा ये भी है इसका रॉ का कि जेपेग में यदि हम शूट करते हैं तो हम Picture style और White Balance दो चीज़ें हम चेंज नहीं कर सकते, बट अगर हम रॉ में शूट कर रहे हैं तो हम Picture style और White Balance दोनों ही आराम से चेंज कर सकते हैं। तो Picture quality में रॉ बेटर है और मैं सजेस्ट करूंगा कि आप हमेशा Wildlife photography के लिए रॉ में ही शूट करें, शूट ऑलवेज इन रॉ। तो ये दोस्तों कुछ सेटिंग्स थी जो मैंने आपको बताया। आ, मुझे आशा है इससे आपको काफ़ी लाभ होगा। Thank you.